सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और इस बेल आइकन को दबाएं हमारी वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। सो फ्रेंड्स, एक खबर आ रही है ग्रुप डी अभ्यर्थियों के लिए चंडीगढ़ जोन से। सो फ्रेंड्स, ये रहा वो खबर आपके स्क्रीन पर आप लोग देख रहे हो। तो चलिए दोस्तों, पूरी खबर को पढ़ लेते हैं, क्योंकि दोस्तों ये जो खबर है ये सिर्फ और सिर्फ दिव्यांगजनों से रिलेटेड है। सो फ्रेंड्स, हमारे चैनल पर ऑलरेडी बहुत सारे वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है दिव्यांगजनों के प्रति। सो फ्रेंड्स, अगर आप नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर हर प्रकार की आपको हेल्प की जाती है। साथ ही साथ दिव्यांगजनों से रिलेटेड हर प्रकार की वीडियो हमारे चैनल पे उपलब्ध है। और दोस्तों किसी प्रकार की कोई जानकारी अगर चाहिए तो दोस्तों आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से, टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हो। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा ज्वाइन करने का। तो चलिए दोस्तों पूरी खबर को देख लेते हैं क्या खबर में है। सो फ्रेंड्स, आप लोग देख रहे हो ये दोस्तों एक न्यूज़ आर्टिकल है। सो चलिए दोस्तों इसे डायरेक्टली पढ़ लेते हैं। और ये दोस्तों चंडीगढ़ से आ रही है, तो क्या खबर है देखिए यहाँ पर। छः महीने पहले ग्रुप डी चतुर्थ श्रेणी की 18,218 पदों की भर्तियों में बड़ी संख्या में युवा फर्जी विकलांग प्रमाण पत्र बनाकर दिव्यांग कोटे से भर्ती हो गए। सो फ्रेंड्स, आप लोगों को जैसे पता है कि कि दिव्यांगजनों के, के लिए स्पेशल वैकेंसीज भी निकलती है हर एक डिपार्टमेंट में। लेकिन दोस्तों कुछ लोग ऐसे होते हैं जो गलत तरीके से दिव्यांग प्रमाण पत्र बना लेते हैं नौकरी के लालच में और दिव्यांगजनों का सीट ले लेते हैं जो रियल में इसके हकदार है उस जॉब के। दिव्यांग कोटि से भर्ती हुए पाँच सौ पैंसठ कर्मचारियों ने सरकारी महकमों और बोर्ड निगमों में ज्वाइनिंग भी कर ली है। सो फ्रेंड्स, पाँच सौ पैंसठ पद थे जो दिव्यांगजनों के लिए अलॉट किए गए थे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर तो ज्वाइनिंग भी हो चुका है। और उसके बाद दोस्तों फर्जी प्रमाण पत्रों के जरिए भर्तियों की शिकायतें सरकार के पास पहुंची। तो 9 अप्रैल को सभी जिलों में मुख्य चिकित्सा अधिकारियों, सीएमओ आप लोगों को पता है, को इन कर्मचारियों की मेडिकल जांच करने के निर्देश जारी हो गए हैं। सो फ्रेंड्स, वैकेंसी भी हो गई, रिक्रूटमेंट कंप्लीट हो गया, उसके बाद लोगों की ज्वाइनिंग भी हो चुका है। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तो ताकि दोषी कर्मचारियों को बर्खास्त कर उन पर एफआईआर कराई जा सके। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को ज्वाइनिंग भी उन लोगों का हो चुका है। तो यहाँ पर सरकार ने एक आदेश भी पारित कर दिया है कि सीएमओ एक बार फिर से उन लोगों का मेडिकल सर्टिफिकेट की जांच करेंगे और साथ ही साथ देखेंगे कि रियली में वो दिव्यांग है या नहीं है। मगर अधिकतर सीएमओ के मामले को दबा गए हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर बहुत सारे जो सीएमओ अच्छे मुख्य चिकित्सा अधिकारी, उन लोगों का भी इन्वॉल्वमेंट यहाँ सामने आ रहा है, जिस पर सरकार अब सख्त हो गई है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर सरकार सख्त हो गई है और उसके बाद मुख्य सचिव ने ढिलाई बरतने वाले सीएमओ को 15 दिन की मोहलत देते हुए दिव्यांगों की श्रेणी में चयनित सभी कर्मचारियों को फिर से मेडिकल जांच कराने का निर्देश दिया है। सो फ्रेंड, जो मुख्य सचिव है उन्होंने फिर से एक दिया है कि आदेश पारित कर दिया है कि 15 दिन के अंदर जितने वैसे कैंडिडेट जो दिव्यांग श्रेणी से ज्वाइनिंग किए हैं तो सारे कैंडिडेट्स का फिर से मेडिकल जांच करवाया जाए। जांच में विकलांगता के सर्टिफिकेट गलत निकले तो न केवल इन कर्मचारियों की नौकरी जाएगी बल्कि उन पर एफआईआर भी दर्ज कराई जाएगी। सो फ्रेंड्स, वैसे कैंडिडेट जो किसी धोखेधारी से अपना सर्टिफिकेट बनवाए थे तो वो लोग सावधान हो जाइए, क्योंकि दोस्तों आप लोग पे एफआईआर भी हो सकता है। और यहाँ पर आप देख सकते हो क्लियरली लिख दिया है। अब आगे दोस्तों पढ़ लेते हैं, आगे देखिए क्या लिखा हुआ। तो हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने जनवरी में ग्रुप डी की भर्तियां की थी, जिसमें 145 VH, so friend VH candidate के लिए एक सौ पैंतालीस सीट एलोकेट की गई थी, 132 एचएच के लिए मूक बधिर के लिए, और उसके बाद 208 ओएच कैंडिडेट के लिए जो शारीरिक से अक्षम है, यानी जो वैसे हाथ से पैर से अस्थि से जो अक्षम है उन लोगों के लिए। और उसके साथ और लास्ट कैटेगरी हमारा आता है बीएमडी। तो फ्रेंड यहाँ पर 80 सीट एलोकेट किए गए थे उन लोगों के लिए, कोटे से दिव्यांग कर्मचारी भर्ती हुए हैं। शिकायतों के मुताबिक कई युवाओं ने डॉक्टर से मिली भगत कर फर्जी विकलांग सर्टिफिकेट बनवाए और ज्वाइनिंग कर लिए। सो फ्रेंड्स, आप लोग देख रहे हो ये पूरी खबर है। दोस्तों यहाँ पर ये बात आ सामने आ रही है कि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो अपने आसपास के डॉक्टर से मिली भगत से या किसी वैसे सोर्स से या फिर पैसे देकर डॉक्टर बना देते हैं सर्टिफिकेट, और ये बहुत जगह से ऑलरेडी ये खबर आप लोगों को भी पता होगा कि वैसे सर्टिफिकेट बना देते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हरियाणा सरकार बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो गया है और दोस्तों इन्होंने की पूरी जानकारी यहाँ पर दे दी है कि 15 दिन के अंदर आप लोग को फिर से जांच होगा और अगर गलत पाए गए तो आप लोग पे एफआईआर भी होने की पूरी पूरी संभावना है। सो फ्रेंड्स, ये खबर बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कर दे और सबको अवगत करा दे कि वैसे कैंडिडेट जो गलत तरीके से शामिल हुए हैं उन लोगों पे जल्द से जल्द कार्रवाई होगी और इसके बाद नए जो दिव्यांग, जो रियली में दिव्यांग है, उनको हरियाणा एसएससी एक बार फिर से मौका देगा। तो वैसे कैंडिडेट जो एक दो नंबर से फिसल गए थे या ज़्यादा से ज़्यादा पाँच नंबर तक, तो अगर आप पिछले हैं तो आप लोग उम्मीद रखिए कि आप लोग का भी बुलावा आएगा और, और आप लोग का मेडिकल सर्टिफिकेट और आप लोग जितना सर्टिफिकेट सब तैयार करके रखिएगा, बुलावा आ सकता है कभी भी डीवी का। सो फ्रेंड्स, ये थोड़ा सा लंबे प्रोसेस है। अगर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का सर्टिफिकेट गलत पाया गया तो जितना लोगों का गलत पाया गया, सीटें खाली हो गई तो उस पर नए दिव्यांगजनों को मौका दिया जाएगा। सो फ्रेंड्स, आज की खबर में इतना ही, मिलते हैं फिर अगली सूचना में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।